तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Van der Waals equation for real gases. पिछले क्लास में हमने रियल गैस के बारे में पढ़ा था कि रियल गैस होता क्या है, उसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है और उसमें क्या-क्या नया होता है, आइडियल गैस से क्या-क्या अलग होता है। तो आज हम लोग वही पढ़ने जा रहे हैं कि वैंडरवॉल का इक्वेशन, जो पीवी हमारा रियल गैस का इक्वेशन था PV is equal to N R T, वो आइडियल गैस के टर्म में कैसे लिखते हैं, उसको हम लोग वैंडरवॉल इक्वेशन कहते हैं। जो आइडियल गैस के टर्म में अप्रोक्सीमेशन को नेग्लेक्ट नहीं किया जाता है। यहाँ पे पहले क्या था, अप्रोक्सीमेशन को नेग्लेक्ट करके लिखा जाता था, पर यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन को नेग्लेक्ट ना करके लिखा जाता है, उसी को हम लोग वैंडरवॉल इक्वेशन कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं क्या है यहाँ पे एजम्पशन क्या क्या था आइडियल गैस के लिए। No force of attraction repulsion between molecules, volume occupied by molecules is zero, यही दोनों अप्रोक्सीमेशन था। अभी तक हम लोग क्या ये दो अप्रोक्सीमेशन लेके पढ़ते आ रहे हैं ना। और रियल गैस में क्या होता है, there is some force of attraction repulsion between molecules slash atoms, volume occupied by gas particles is not zero. तो एजम्पशंस जो दो हम लोग लिए थे अभी तक, वो था आइडियल गैस के लिए, और रियल गैस के लिए वो दोनों एजम्पशन को साइड में किया जाता है, एजम्पशन नहीं है वो कुछ भी। और यहाँ पे एक्यूरेटली जो रियलिटी में होता है उसी को हम लोग यहाँ पढ़ते हैं। तो वैंडरवॉल एक वैंडरवॉल ने एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये स्टडी किया रियल गैस के बारे में, और उन्होंने ये एक इक्वेशन दिया था, उसी को हम लोग वैंडरवॉल इक्वेशन कहते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहला क्या है, pressure of gas. Pressure of gas real gas के लिए, मतलब प्रेशर ऑफ रियल गैस। तो ये प्रेशर ऑफ रियल गैस कैसे निकालते हैं, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं। ये एक कंटेनर है, यहाँ पे हमने एक कंटेनर लिया है और ये सब इसमें अंदर गैस मॉलिक्यूल्स है। ये सब क्या है, गैस का मॉलिक्यूल्स है इसके अंदर। तो चलिए सबसे पहले मैं इन सब के बारे में बात करते हैं। ये एक मिनट मैं इसको थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो वैंडरवॉल का, सॉरी प्रेशर के लिए सबसे पहले अंदर वाले एटम्स को लेते हैं या फिर मॉलिक्यूल्स जो भी है। यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये इस मॉलिक्यूल पे ये भी प्रेशर लगाएगा, फोर्स लगाएगा, ये भी फोर्स लगाएगा, ये भी फोर्स लगाएगा और ये भी फोर्स लगाएगा, मतलब इस पे नेट फोर्स ज़ीरो हो जाएगा। सेम इस पे भी, इस पे भी नेट फोर्स ज़ीरो हो जाएगा, सेम इस पे भी नेट फोर्स ज़ीरो हो जाएगा, इस पे भी ज़ीरो हो जाएगा, मतलब इन छः पे ज़ीरो हो जाएगा नेट फोर्स। चलिए अब साइड वाले मॉलिक्यूल का बात करते हैं, ये मॉलिक्यूल का। तो यहाँ पे क्या है, ये फोर्स लगाया, ये फोर्स लगाया और एक ये फोर्स लगाया। इधर तो कोई फोर्स लगाएगा नहीं इस पर, इधर तो कुछ है ही नहीं। तो इससे आपको क्या समझ में आ रहा है कि इस पर नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, इस पर कुछ नेट फोर्स जरूर रहेगा बाहर से, जो कि ये मॉलिक्यूल्स की वजह से रहेगा, इस, इस साइड वाले मॉलिक्यूल से रहेगा। उसी तरह इस, इस पे भी देखते हैं, इस पे भी इधर फोर्स है, इधर फोर्स है, इधर फोर्स है, लेकिन इधर कोई फोर्स नहीं, इस डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, तो इस पे भी नेट फोर्स रहेगा इस डायरेक्शन में। तो आप क्या देख रहे हैं कि जो साइड में है, जो वॉल यानी कि दीवार या बाउंड्री के पास जो मॉलिक्यूल्स है उसमें कुछ ना कुछ नेट फोर्स है।
इन सारे मॉलिक्यूल्स में कुछ ना कुछ नेट फोर्स है। तो इससे आपको क्या समझ में आ रहा है कि जो नेट फोर्स है वो सिर्फ साइड वाले मॉलिक्यूल्स पे, बीच वाले मॉलिक्यूल्स पे नेट फोर्स नहीं है। और साइड वाले मॉलिक्यूल्स ही प्रेशर क्रिएट करते हैं ना, कभी बीच वाले मॉलिक्यूल दीवार से टकरा सकते हैं? नहीं, बीच वाले मॉलिक्यूल दीवार से टकराएंगे कब? जब वो दीवार के पास जाएं और फिर से वो बाहर वाले मॉलिक्यूल बन जाएंगे। तो जो दीवार के पास वाले मॉलिक्यूल है वही तो उस पर प्रेशर अप्लाई करेंगे ना। तो हमेशा फोर्स किस पे लगता है? जो प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है। तो इसी की वजह से जो नेट प्रेशर होता है रियल गैस का वो आइडियल प्रेशर से कम हो जाता है। जैसे कि देखिए, आपको एक सिंपल मैं एग्जांपल देता हूँ। ये एक दीवार है, ये एक ऐसे करके दीवार है, आप यहाँ से दौड़ते हुए जा रहे हैं, ऐसे दौड़ते गए और इससे टकरा गए, कुछ प्रेशर आपने एग्जर्ट किया, सपोज पी प्रेशर एग्जर्ट किया। दूसरा एक और केस लेता हूँ, यही दीवार है लेकिन आपके पीछे एक रस्सी बंधा हुआ है, आपके पीछे एक रस्सी बंधा है जो कोई खींच रहा है, इधर से एक रस्सी बंधा है और यहाँ पे आपका एक दोस्त उसको पकड़ के हल्का सा खींच रहा है, पूरा जोर से नहीं खींच रहा है पर हल्का से इसको खींच रहा है। तो आप उतना ही तेज़ी से प्रेशर एग्जर्ट कर पाएगा नहीं कर पाएगा, क्योंकि आपको पीछे से कोई खींच रहा है तो आप थोड़ा धीरे जाके टकराइएगा। तो उसी तरीके से यहाँ भी अगर कोई उस पर प्रेशर एग्जर्ट करता है, पीछे से कोई उस पर खी-, पीछे, पीछे से कोई उसको खींच रहा है, तो वो दीवार पे जो प्रेशर एग्जर्ट करता है वो कम होता है। तो जो प्रेशर ऑफ रियल गैस होता है, जो हम लोग रियलिटी में प्रेशर फील करते हैं, वो आइडियल गैस के प्रेशर से हमेशा कम होता है। आइडियल गैस में उस फोर्स को हम लोग जीरो मानते हैं, इस वजह से हम लोग जो फोर्स प्रेशर कम जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंसिडर नहीं करते हैं। लेकिन रियलिटी में क्या होता है, प्रेशर थोड़ा सा कमता है और वही वजह से प्रेशर ऑफ रियल गैस जो है वो प्रेशर ऑफ आइडियल गैस से कम होता है। ठीक है, तो मैं आपको अगला, अगला चीज़ समझा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे अब एक और चीज़ समझाते हैं। यहाँ पे देखिए सेम केस है, सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, सिर्फ ये बॉक्स थोड़ा बड़ा है। इसका वॉल्यूम अगर वी ले लेते हैं हम लोग, इस इस बॉक्स का अगर वॉल्यूम हम लोग वी लेते हैं तो इसका सपोज टेन या ट्वेंटी we मान लेते हैं। ये वॉल्यूम बहुत बड़ा है इसका, इस बॉक्स का, ठीक है, तो इस बॉक्स का वॉल्यूम बहुत बड़ा है। तो आप यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, इस पर अभी भी सेम उतना ही ज़्यादा फोर्स लगेगा जितना कि इधर लग रहा था, नहीं लगेगा ना, क्योंकि जैसे जैसे दूरी बढ़ता है फोर्स कम जाएगा। क्या होता है फोर्स, क्या होता है, inversely proportional to one by R square होता है। तो जैसे जैसे दूरी बढ़ गया तो फोर्स भी कम गया। इसका क्या मतलब है कि यहाँ का जो फोर्स है, ये जो एफ टू है, वो वहाँ के जो फोर्स लग रहा था इस पर उससे थोड़ा सा कम रहेगा, कम जितना कितना कम रहेगा उससे मतलब नहीं, लेकिन कम रहेगा। तो आप क्या देख रहे हैं, किस चीज़ पे डिपेंड कर रहा है, नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड कर रहा है? नहीं, क्योंकि दोनों में नंबर ऑफ मोल्स तो अभी भी सेम है। डिपेंड किस पे कर रहा है, डेंसिटी पे, मतलब number of moles by volume पे डिपेंड कर रहा है कि डेंसिटी जितना ज़्यादा रहा उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा, जितना ज़्यादा ये एक दूसरे से जितना जितना पास रहेंगे उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा, जितना दूर रहेंगे उतना कम फोर्स लगेगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो डेल्टा पी है, जो चेंज इन प्रेशर होता है, वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी बोल सकते हैं या proportional to N by V बोल सकते हैं।
ठीक है। और डेंसिटी एक और जगह यूज़ होता है, देखिए आप यहाँ पे जो डेंसिटी इस, इस पे भी यूज़ हो रहा है, स्पेशली इस पे भी एक बार डेंसिटी यूज़ होता है कि साइड में जो मॉलिक्यूल्स है उसको बीच वाले मॉलिक्यूल से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि बीच में कितना मॉलिक्यूल है, बीच वाले मॉलिक्यूल पे हमेशा फोर्स जीरो होता है। तो जो डेल्टा पी प्रोपोर्शनल होता है वो एन बाई वी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल हो जाता है। अभी हम लोग एक, एक नॉर्मल सा इक्वेशन लिख सकते हैं ना कि जो प्रेशर ऑफ आइडियल गैस होता है वो इक्वल टू क्या हो जाता है, pressure of real gas plus X. हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना, एक्स क्या है, चेंज इन प्रेशर, जो डेल्टा पी हो गया हमारा चेंज इन प्रेशर हो गया। तो ये कितना हो जाता है, P I is equal to P R plus, अब इसको देखिए ये जो एक्स है, X is proportional to N by V का होल स्क्वायर, तो इसको, इसको इक्वल करने के लिए हम लोग एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लेते हैं जिसका वैल्यू ए है। तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, A into N by V का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया हमारा एक्स। अब एक्स का वैल्यू हम लोग यहाँ पुट कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा, इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ से। तो एक्स का वैल्यू क्या हो गया, A into N by V का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया हमारा N by V, sorry pressure का फॉर्मूला कि रियलिटी में जो आइडियल गैस का प्रेशर होता है वो रियल गैस के प्रेशर से इतना ज़्यादा होता है, ठीक है ना। हम लोग रियल गैस का प्रेशर उससे थोड़ा कम होता है। तो ये हो गया पी आई, ये हो गया प्रेशर का फॉर्मूला, हम लोग प्रेशर कैसे निकाल रहे हैं, ठीक है ना। ए का वैल्यू आपको दिया रहेगा, इसको ये क्या शो करता है, अब इसको मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। ए का मतलब होता है अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव कांस्टेंट है ये, ये अट्रैक्शन को शो करता है, मतलब कितना अट्रैक्ट, अट्रैक्शन है उन दोनों के बीच, ठीक है ना। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अट्रैक्शन जो होता है उसके वजह से जो फोर्स है वो किस पे डिपेंड करता है, मतलब कि अट्रैक्शन किस में ज़्यादा होगा, किस टाइप के मॉलिक्यूल्स में अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, ठीक है ना। कि ए का वैल्यू, मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ कि ए का वैल्यू किस चीज़ पे डिपेंड करता है। तो इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा साफ सुथरा करके आपको दिखा देता हूँ, इसको मैं अच्छे से लिख के यहाँ पे एक बार आपको क्लियर कर देता हूँ। तो क्या था यहाँ पे, P है, P I is equal to हो जाता है पी आर प्लस एक्स, और एक्स का वैल्यू क्या है, X is equal to N into A into N by V square, ठीक है ना। ये हो गया हमारा एक्स का वैल्यू। अब एक्स का वैल्यू यहाँ पुट करके हमने आइडियल गैस का पी आई क्या है, आइडियल गैस का प्रेशर, और पी आर क्या है, रियल गैस का प्रेशर। तो आइडियल गैस का pressure is equal to, uh, real gas का pressure plus A into N by V का होल स्क्वायर, ठीक है। ए क्या है, अट्रैक्टिव कांस्टेंट है, ये अट्रैक्शन को शो करता है कि दो गैस के बीच कितना अट्रैक्शन है। अब देखते हैं physical significance of van der Waals constant A. Reality में वैंडरवाल कांस्टेंट ए का मतलब वैल्यू किस पे डिपेंड करता है। तो क्या था, पी वन मान लेते हैं हम, वो जो चेंज इन प्रेशर है एक्स का वैल्यू पी वन मान लेते हैं, तो पी वन ही क्या होगा, एन बाई वी स्क्वायर हो जाएगा अगर एन टू के लिए, एन टू के लिए मान लेते हैं P one N by V square है।
P two के लिए क्या है, एन बाई we square है सी ओ टू के लिए। तो हम लोग, हम लोग क्या जानते हैं कि P two is greater than P one होगा, यानी कि A C O two is greater than A N two. समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं कि जो गैस ज़्यादा भारी रहेगा, जो गैस ज़्यादा भारी है उस पर ज़्यादा प्रेशर लगेगा। समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं ना। यहाँ पे एन टू है, यहाँ सी ओ टू है, सी ओ टू ज़्यादा भारी है एन टू से, तो एन टू का प्रेशर कम होगा, डिक्रीज, जो प्रेशर डिक्रीज हुआ है वो एन टू का कम होगा, ए सी ओ टू का ज़्यादा होगा। यानी कि जो डेल्टा पी है इसको हम लोग एक्स मान लेते हैं, एक्स is proportional to हो जाता है मोलर मास, जो मोलिकुलर मास है उससे उसके प्रोपोर्शनल हो जाता है। अगर ज़्यादा मोलिकुलर मास है तो प्रेशर भी ज़्यादा कमेगा, अगर कम मोलिकुलर मास है तो प्रेशर भी ज़्यादा कमेगा। क्यों ऐसा है? तो ये मैंने आपको पहले ही बताया, डेंसिटी के प्रोपोर्शनल होता है। तो डेंसिटी जिसका ज़्यादा रहेगा उस पर ज़्यादा प्रेशर कमेगा। तो डेंसिटी किसका ज़्यादा है? जिसका मास ज़्यादा है। तो जिसका मास ज़्यादा है उसका प्रेशर ज़्यादा कमेगा, यानी कि ए किसके प्रोपोर्शनल है? A is proportional to molar mass, molecular mass. ठीक है, तो यही है physical significance of van der Waals constant है। फिजिकल सिग्निफिकेंस मतलब रियलिटी में वो होता क्या है, रियलिटी में वो कैसे डिपेंड करता है, किस चीज़ पे डिपेंड करता है। तो ये डिपेंड करता है मोलर मास पे, जिसका ज़्यादा मोलर मास है, जैसे कि यहाँ पे है, यहाँ पे अगर ये सी ओ टू है, ये एन टू है, तो इसका डेंसिटी आपको पता है ज़्यादा होगा, D two is greater than D one, इसका डेंसिटी ज़्यादा होगा। और हम पहले ही बोल चुके हैं कि जो डेंसिटी है उसी पे डिपेंड करता है, एन बाई we क्या है डेंसिटी, तो जिसका डेंसिटी ज़्यादा होगा उस पर ज़्यादा फोर्स लगेगा। ठीक है, तो यही था physical significance of van der Waals constant A. और अगला क्या है, अगला अब हम लोग वॉल्यूम ऑफ रियल गैस पढ़ते हैं, वॉल्यूम करेक्शन जिसको कहते हैं कि वॉल्यूम रियलिटी में कैसा होता है। और उसके बाद हम लोग एक आइडियल जो van der Waals equation real gas है वो लिखने वाले हैं। तो चलिए वॉल्यूम ऑफ रियल गैस पढ़ते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया था कि volume of, volume is equal to क्या होता है, volume of gas plus volume of molecules होता है ना, we net, ये नेट वॉल्यूम होता है, volume of gas plus volume of molecules होता है। चलिए अब हम लोग अगर वॉल्यूम ऑफ गैस, हम लोग आइडियल गैस में क्या कंसिडर करते थे, वॉल्यूम ऑफ गैस सिर्फ, तो वॉल्यूम ऑफ गैस क्या होगा, net volume minus V M. समझ में आ रहा है? तो चलिए अब हम लोग लिखते हैं, वी जी हम लोग को निकालना है क्योंकि P V is equal to N R T में वी क्या होता है, गैस का वॉल्यूम, तो V G is equal to V R, जो sorry V net minus volume of molecules. अब इसका क्या फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ मॉलिक्यूल्स हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, ये एन बी हो जाता है, ये जो वी एम है ये हो जाता है एन बी, एन हो गया number of moles, number of moles, और बी हो गया बिगनेस फैक्टर, बिगनेस फैक्टर का मतलब क्या है, कौन कितना बड़ा है, मतलब जो जितना ज़्यादा बड़ा रहेगा वो सिर्फ ये जो बी है इसका वैल्यू डिपेंड करता है साइज ऑफ मॉलिक्यूल्स पे, साइज ऑफ एटम या मॉलिक्यूल्स पे। आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये जो ये जो येलो वाला पार्ट है, येलो वाला पार्ट है गैस का वॉल्यूम और रेड वाला पार्ट है क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल्स का वॉल्यूम। तो अगर हमको सिर्फ क्या बोलते हैं येलो वाला पार्ट निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, टोटल वॉल्यूम से रेड वाला वॉल्यूम माइनस कर देंगे तो हम लोग को सिर्फ येलो वाला वॉल्यूम निकलेगा। तो उसी तरीके से यहाँ भी है। तो N V M is equal to change in जो वॉल्यूम होता है वो एन बी होता है। एन बी में एन, एन का मतलब क्या है, नंबर ऑफ मोल्स, और बी का मतलब है बिगनेस फैक्टर। तो जो आइडियल गैस में वी होता है वो हम लोग अब यहाँ से लिख सकते हैं वी माइनस एन बी, ये हो गया रियल गैस का वॉल्यूम जो है V R minus N B. यहाँ से हम लोग कह सकते हैं जो रियल गैस का वॉल्यूम है is greater than ideal gas का वॉल्यूम। प्रेशर में सीधा उल्टा था, pressure of ideal gas is greater than pressure of real gas, लेकिन वॉल्यूम क्या होता है, रियल गैस का ज़्यादा होता है। तो ये जो वी है ये V R minus N B हो जाता है हमारा वॉल्यूम ऑफ आइडियल गैस, ये हो गया वी आई, ठीक है ना। तो अगर हम एक अब इन दोनों को मिला करके, ये हो गया इक्वेशन दूसरा, और यहाँ पे हमने ऊपर अभी पढ़ा इक्वेशन पहला इक्वेशन था ये, ये हो गया हमारा पहला इक्वेशन। तो अगर अब इन दोनों को कंसीडर मतलब कंबाइन करके अगर हम Vanderwaal's equation लिखना चाहते हैं तो चलिए हम लोग लिखते हैं Van der Waals equation, Van der Waals equation for real gas. ये क्या हो जाएगा, हम लोग आइडियल गैस के लिए क्या पढ़े हैं, ideal gas equation, ideal gas equation P V is equal to N R T, ठीक है ना। तो P V is equal to N R T है। और हमको इसी में आइडियल रियल गैस के लिए लिखना है, तो हम लोग हमको पी का वैल्यू पता है, पी का वैल्यू क्या है आइडियल गैस के लिए, P I is equal to P R plus A into N by V का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे चलिए हम लोग लिखते हैं P plus A into N by V का होल स्क्वायर, ये हो गया प्रेशर। अब हम लोग वॉल्यूम का वैल्यू अभी क्या लिखे हैं, आइडियल गैस के लिए वॉल्यूम क्या है, V R V minus N B is equal to N तो अभी भी सेम है, आर भी सेम है और टी भी सेम है, इसमें तो कोई अंतर आएगा नहीं, टेम्परेचर थोड़ी किसी चीज़ पे डिपेंड करता है। तो ये हो गया हमारा आइडियल रियल गैस का इक्वेशन, जिसको हम लोग Vanderwaal's equation भी कहते हैं, ठीक है। चलिए इसको मैं यहाँ पे बॉक्स में ले लेता हूँ। ये हो गया हमारा Vanderwaal's equation, ये हो गया Vanderwaal's equation.
ठीक है, तो समझ में आया ना कैसे हम इसको निकाल रहे हैं। सबसे पहले क्या किया हम लोग, प्रेशर करेक्ट किए। प्रेशर अगर रियलिटी में कैसे होता है उसको कैलकुलेट किए। तो प्रेशर मैंने आपको बताया कि प्रेशर is जो चेंज होता है, जो कमता है प्रेशर, वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, डेंसिटी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, यानी कि एन बाई we के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है हमारा एक्स। और उसको प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाने के लिए हमने ए का वैल्यू वहाँ पे एक कांस्टेंट दिया, जो कि अट्रैक्शन फैक्टर को दिखाता है कि कौन एक दूसरे से को कितना अट्रैक्ट करता है। ये एटम टू एटम डिफर करेगा, मॉलिक्यूल्स टू मॉलिक्यूल डिफर करेगा। दूसरा मैंने बताया कि वो जो ए का वैल्यू वो किस पे डिपेंड करेगा, तो ए का वैल्यू डेंसिटी पे डिपेंड करता है, जिसका ज़्यादा डेंसिटी रहेगा उसका ज़्यादा ए रहेगा। एक जनरल वे में आप ऐसे समझ सकते हैं। वॉल्यूम ऑफ रियल गैस क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ रियल गैस में मैंने आपको बताया जो वॉल्यूम ऑफ नेट वॉल्यूम जो होता है वो volume of gas plus volume of molecule होता है। तो अगर हमको आइडियल गैस की इक्वेशन में वीजी चाहिए, हमको सिर्फ वॉल्यूम ऑफ गैस चाहिए, तो वो क्या होगा, volume net volume minus volume of molecules. Net volume को ही हम लोग रियल गैस का वॉल्यूम कहते हैं ना, नेट वॉल्यूम है रियल गैस का वॉल्यूम। तो वहाँ से हमने लिख दिया कि जो वॉल्यूम ऑफ आइडियल गैस है वो हो गया volume of real gas minus N into B. N क्या है, नंबर ऑफ मोल्स है, और बी क्या है, correction factor, sorry bigness factor है। और बी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, चलिए मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अगर एक मॉलिक्यूल, ये जो एक मॉलिक्यूल या फिर एक एटम है, ठीक है, इसका रेडियस कितना है, आर है, इसका रेडियस are है। तो अगर हमको इसका वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम क्या होगा, four by three pi r cube, यही होगा ना। आपको तो पता है वॉल्यूम ऑफ स्फेयर क्या होता है, तो इसी हम लोग एटम, एटम या मॉलिक्यूल को हमेशा स्फेयर मानते हैं, तो स्फेयर क्या होगा, four by three pi r cube. तो अगर हमको एन मोल्स के लिए निकालना है तो क्या हो जाएगा, हम लोग उसको सिंपली बी को क्या, B, B is equal to क्या हो जाएगा, एन ए इंटू we. समझ में आ रहा है ना। अगर एक मोल के लिए हमको निकालना है तो एक मोल के लिए क्या होगा, एक मोल से उसको सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे एक एटम के वॉल्यूम को, तो एक एटम का वॉल्यूम हमको पता है यहाँ पे वी है, तो बी का वैल्यू क्या हो जाता है, B is equal to, sorry हाँ और एक चीज़, ये जो, अ, four by three pi r cube volume है ये चार फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। ये क्या होता है, चार डायरेक्शन में, एक दो तीन डायरेक्शन में वाइब्रेट करते रहता है, मतलब चेंज होते रहता है। तो अगर दो मॉलिक्यूल है या फिर एक मॉलिक्यूल है, जैसे कि कोई भी एटम एक दूसरे से कंबाइन होकर के दो मॉलिक्यूल बना लेता है, तो आपको समझना होगा कि जो हमारा दिया हुआ एलिमेंट है, दिया हुआ जो एलिमेंट है वो एटम है या मॉलिक्यूल है। अगर एक एटम रहा तो हम लोग सिंपली बी का वैल्यू क्या लिख सकते हैं, अगर आपको ऐसा कैलकुलेट करने दे दिया तो हो जाएगा four by three pi r cube into N A, ठीक है। अब अगर दो एटम दे दिया है, अब अगर दो एटम दे दिया है मतलब एक मॉलिक्यूल दे दिया, जैसे एन टू दे दिया है, तो एन टू में क्या होगा, एन टू में क्या होगा, दो एटम कंसिडर करेंगे हम लोग, तो दो एटम बी का वैल्यू हो जाएगा eight by three into pi r cube N A, ठीक है, ये आपको जनरली बी का ही कैलकुलेट करने नहीं दिया जाएगा, बी का वैल्यू आपको हमेशा क्वेश्चन में दिया रहेगा, बट मैं आपको सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूँ कि बी आया कहाँ से, बी का मतलब क्या होता है। तो बी हम लोग ऐसे निकाल सकते हैं, बी का वैल्यू सिर्फ और सिर्फ एटम कितना बड़ा है इस पर डिपेंड करता है। तो ये हो गया हमारा बी का वैल्यू। तो यही था Vanderwaal's equation. इसमें हम लोग बेसिकली रियल गैस के बारे में पढ़ते हैं कि रियल गैस होता कैसा है और रियल गैस का इक्वेशन हम लोग लिखते कैसे हैं। ठीक है, एजम्पशंस क्या क्या था वो यहाँ पे निगलेक्ट नहीं किया जाता है, एजम्पशन को हमेशा मतलब एजम्पशन नहीं लिया जाता है, सिंपली ये समझ सकते हैं। जो रियलिटी में होता है उसको हम लोग यहाँ पे कंसिडर करते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको जो टफ क्वेश्चन है, जो हार्ड क्वेश्चन है इस चैप्टर से, वो यहाँ से एक दो आ जाएगा। तो अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी का टॉपिक सब अगले क्लास में करते हैं और आज के लिए इतना ही रखते हैं। प्लीज़ कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में हम लोग को डाउट मिलेगा, बिल्कुल डाउट क्लियर कर दिया जाएगा आपका।